नमस्कार दोस्तों, स्वागत करती हूँ आपके अपने चैनल यूट्यूबर दोस्त पूनम में। दोस्तों, इस वीडियो में मैं वट सावित्री की पूजा के बारे में विस्तार से बताऊंगी आप लोगों को। दोस्तों, वट सावित्री का व्रत हिंदू कैलेंडर के अनुसार ज्येष्ठ महीने की अमावस्या में मनाया जाता है, लेकिन दक्षिण भारत में यह यह व्रत पंद्रह दिन बाद यानी पूर्णिमा के दिन मनाया जाता है। अगर आपको ज्येष्ठ महीना समझ में नहीं आ रहा है तो मैं बता देती हूँ, अंग्रेजी कैलेंडर के अनुसार यह व्रत ज़्यादातर मई महीने और कभी-कभी जून में भी पड़ जाता है। जिस प्रकार पति व्रत के धर्म के बल पर सावित्री ने अपने पति सत्यवान के प्राण यमराज के बंधन से छुड़ा लिए थे, और उतना ही नहीं, खोया हुआ राज्य और अंधे सास ससुर की आंखों की रोशनी भी वापस दिला दी थी। उसी प्रकार इस व्रत के करने से सुहागन स्त्रियां अपने पति के सभी दुखों और कष्टों को दूर कर सकती हैं। दोस्तों, इस वीडियो में पहले मैं आपको व्रत की कथा बताऊंगी, उसके बाद पूजा बताऊंगी। वैसे जब आप व्रत करेंगी तो पूजा पहले करेंगी, उसके बाद कथा सुनेंगी, पर मैं आपको कथा इसलिए पहले सुना रही हूँ ताकि आपको इस व्रत का जो मीन्स ये व्रत किस लिए किया जाता है आपको अच्छे से समझ आ जाए, इस वजह से मैं कथा पहले सुना रही हूँ। और मैं आप सबसे रिक्वेस्ट कर रही हूँ कि अगर आपको मेरा चैनल पसंद आ रहा है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और शेयर कीजिए। आपका एक लाइक और शेयर मुझे बहुत ज़्यादा मोटिवेट करता है। और दोस्तों, मैंने माँ पर भी कुछ पंक्तियाँ बताने की कोशिश की हैं, आपने अगर वो वीडियो नहीं देखा है तो आपको आई बटन में मिल जाएगा, प्लीज़ क्लिक करके देख लीजिए। और मैं आशा करती हूँ आपको वो वीडियो ज़रूर पसंद आएगा। तो आइए अब कथा शुरू करते हैं। सावित्री और सत्यवान की कथा सबसे पहले महाभारत में उसका वर्णन किया गया है। जब पांडव वन में गए थे, युधिष्ठिर ने मार्कंडेय मुनि थे, उनसे पूछा था कि द्रौपदी जैसी कोई और स्त्री हुई है जो राजपाट होते हुए भी जंगल में भटक रही हो, तो मार्कंडेय मुनि ने सावित्री के बारे में बताया था। तो अब मार्कंडेय मुनि युधिष्ठिर को कथा सुनाने लगते हैं सावित्री की, आइए सुनते हैं। भद्रदेश के एक राजा थे अशुपति नाम के। वो बहुत ही अच्छे और धार्मिक राजा थे, उनकी कोई संतान नहीं थी। संतान प्राप्ति के लिए उन्होंने बहुत बड़ा यज्ञ किया था और उस यज्ञ के करने से सावित्री नाम की पुत्री की प्राप्ति हुई थी। सावित्री देखने में बहुत ही सुंदर थी और गुणवान भी थी। सावित्री जब विवाही हो गो गई थी तो राजा ने उनके लिए वर देखने शुरू कर दिए, लेकिन बहुत कोशिश की लेकिन सावित्री के हिसाब से उनको वर नहीं मिल पा रहे थे। तो राजा ने उनके विवाह के लिए बहुत ज़्यादा चिंतित हो गए और उन्होंने सावित्री से एक दिन बोल ही दिया कि बेटी, तुम अपने लिए योग्य वर स्वयं ही ढूंढ लो। फिर सावित्री ने अपने मंत्रियों के साथ वर की खोज करनी शुरू कर दी। एक दिन वो तलाश करते करते जंगल से गुजर रही थी। उन्होंने वहां सत्यवान को लकड़ी काटते हुए देखा और सत्यवान को उन्होंने अपने मन में पति मान लिया। मन ही मन में उन्होंने पति मान लिया।
फिर सावित्री अपने घर वापस आ गई तो अपने पिता को उन्होंने बताया। उनके पिता के साथ नारद मुनि भी बैठे थे। उन्होंने उनके पिता से बोला, सावित्री के पिता से नारद मुनि ने बोला कि आपकी बेटी ने जो वर अपने लिए पसंद किया है उसको राजपाट से निकाल दिया गया है, उनके पिता को राजपाट से वंचित कर दिया गया है, उनके ही पुत्र हैं वो, और वो बहुत, उनकी बहुत कम उम्र है, एक साल बाद ही उनका देहांत हो जाएगा। तो सावित्री के पिता ने उनको बहुत समझाया, लेकिन सावित्री ने बोल दिया कि मैं उनको पति के रूप में स्वीकार कर चुकी हूँ, अपने मन में पति मान चुकी हूँ। तो राजा को हार कर सावित्री का विवाह करना पड़ा। सावित्री का विवाह संपन्न हुआ। सावित्री के सास ससुर अंधे थे। सा, सावित्री ने अपने पति और सास ससुर को लेकर वो चली गई और उनकी सेवा करने लगी। धीरे धीरे सत्यवान की मृत्यु का समय भी आ गया। एक दिन सावित्री को थोड़ा सा आभास हो गया तो उन्होंने से बोला कि सत्यवान से कि मैं भी आज जंगल में लकड़ी काटने आपके साथ चलूंगी, और उन्होंने ज़्यादा जिद की तो सत्यवान उनको लेकर साथ में लकड़ी काटने चले गए। सत्यवान लकड़ियां काटने के लिए जैसे ही वृक्ष पर चढ़े तो कुछ समय बाद उनको चक्कर आने लगे और वो नीचे उतर आए और सावित्री से बोले कि मेरी तबीयत बिगड़ रही है। सावित्री ने अपने पति का सिर गोद में रख लिया और नारद जी की जो बातें थीं उन पर विचार करने लगी। इतने में वहाँ एक बहुत भयंकर उनको पुरुष दिखाई दिया। सावित्री ने उनसे पूछा कि आप कौन हो? तब उसने जवाब दिया कि मैं यमराज हूँ। इसके बाद यमराज सत्यवान के शरीर में से प्राण निकालकर दक्षिण दिशा की ओर चल दिए। सावित्री यमराज से बोली, मेरे पतिदेव को जहाँ ले जा रहे हो मैं भी उनके साथ चलूंगी। यमराज ने बहुत मना किया, बार बार मना करते रहे, परंतु सावित्री पीछे पीछे चलती रही। तब यमराज ने उसे समझाते हुए कहा, मैं उसके प्राण तो नहीं लौटा सकता हूँ, मैं उसके प्राण तो नहीं लौटा सकता हूँ, तुम मनचाहा वरदान मांग लो। तब सावित्री ने वरदान में अंधे सास ससुर के लिए आंखें, उनका खोया हुआ राज्य और अपने पिता के लिए सौ पुत्र मांग लिए। फिर यमराज ने सावित्री से लौट जाने के लिए कहा, लेकिन सावित्री नहीं मानी। यमराज ने फिर कहा, सत्यवान को छोड़कर चाहे जो मांग लो। सावित्री ने कहा, आप मुझे सत्यवान से सौ पुत्र प्रदान करें। यम ने बिना सोचे ही तथास्तु बोल दिया। यमराज फिर सत्यवान के प्राणों को लेकर आगे बढ़ने लगे तो सावित्री ने कहा, मैं कैसे वापस लौट जाऊं? आपने तो मुझे सत्यवान से सौ यशस्वी पुत्र प्राप्त करने का आशीर्वाद दिया है। तब यमराज को सत्यवान को पुनः से जीवित करना पड़ा।
इति कथा समाप्तम। अब मैं आपके साथ वट सावित्री की पूजा शेयर करूंगी। पहले मैं आपको पूजा में लगने वाला सामान बता देती हूँ। बारह पूड़ियाँ लेंगे। मीठे में आप मिठाई कोई भी ले सकते हैं, मैंने यहाँ पेड़े लिए हैं।
मीठी गोली लेंगे, कुछ लोग इनको बरगदाई भी बोलते हैं, जो गुड़ में आटा मिला के बनाई जाती हैं वो। चना लेंगे, भीगे हुए चने लेंगे।
चने का महत्व इस पूजा में इसलिए है क्योंकि कुछ समय के लिए जो सत्यवान के प्राण थे वो चने में रख दिए गए थे और वापस चने के रूप में ही उन्हें वापस मिले थे। इस वजह से चने का महत्व इस पूजा में ज़्यादा माना गया है।
चना की मात्रा थोड़ी ज़्यादा रहेगी। बरगद का फल लेंगे, मौली लेंगे, मौली अपने पति के हाथ में रक्षा धागा के रूप में बांधेंगे और अड़िया लेंगे। कच्चा सूत होता है, कच्चा धागा आपको दुकानों में आसानी से बाज़ार में मिल जाएगा। अगरबत्ती, धूपबत्ती, दीपक आप ले सकते हैं। उसके बाद आप फूल फूल लेने हैं आपको। जनेऊ ले लीजिए। अगर आपके पास जनेऊ नहीं है तो आप धागा ले लीजिए येलो कलर का या वाइट कलर का, उसको आप बारह बार ऐसे लपेट के जनेऊ बना सकते हैं। एपन ले लीजिए। एपन मतलब चावल के आटे में हल्दी और पानी मिला के जो बनाया जाएगा वो। दीपक ले लीजिए, हल्दी और चावल ले लीजिए, माचिस ले लीजिए, पानी, खरबूजा ले लीजिए, केला ले लीजिए या कोई भी फल ले सकते हैं आप।
सिंगार ज़रूर लें, चाहे आप घर पे पूजा करें या आप वट वृक्ष की पूजा करें, सिंगार ज़रूर लेना है आपको। आ, मैं नहीं बोल रही हूँ कि आप इतना सारा सिंगार लीजिए, मेरे पास सुविधा थी तो मैंने इतना सारा ले लिया है। आपके पास जो आपको आसानी से सिंगार मिल जाए उतना आप सिंगार ज़रूर चढ़ाइए।
अगर आप घर पर पूजा करें तो कलश ज़रूर रखें और ये पांच पत्ते हैं ये भी रखें और इन पे क्या लिखना है वो मैं आपको बता रही हूँ। आप जो तीन पत्ते हैं उसमें भगवान विष्णु और भगवान ब्रह्मा जी और भगवान शिव जी तीनों का नाम लिखना है और चौथे पत्ते में सत्यवान और पांचवा जो पत्ता होगा आपका उसमें सावित्री जी लिखना है।
ऐसा माना जाता है कि जड़ में ब्रह्मा जी, तना में विष्णु भगवान और डाली और पत्ता होते हैं जो उनमें शंकर जी का वास होता है। इस वजह से अगर आप घर पर पूजा करेंगी तो ये पत्ते आपको ज़रूर रखने हैं।
और वो जो आप गमले में पूजा करेंगी उसके चारों तरफ आप रख लीजिए, वो आप आपके जो भगवान होंगे वो पूजा में शामिल हो जाएंगे। इस तरह से वो रख के अगर घर पे पूजा कर रहे हैं तो आप इस तरह से पूजा कीजिए। और अगर आप वट जो वृक्ष है उसमें पूजा करने जा रहे हैं तो फिर आपको कलश रखने की ज़रूरत नहीं होती है, आप उसके नीचे ही आराम से पूजा कर सकते हैं। मैं भी हमेशा वट वृक्ष की ही पूजा करना पसंद करती हूँ, मैं वहाँ चलकर ही पूजा करने जाती हूँ, लेकिन वीडियो बनाने की वजह से, आप लोगों को दिखाने की वजह से कुछ घर पर पूजा किस तरह से कीजिए बता रही हूँ आपको। आइए पूजा शुरू करते हैं। फिर आप ऐपन ले लीजिए। ऐपन मतलब चावल के आटे में हल्दी और पानी मिलाकर जो गोल बनाया जाता है वो आप ले लीजिए। वो आपको दोनों में लगेगा, चाहे आप घर पे पूजा करें या आप वट वृक्ष की पूजा करें, दोनों में आप वो ऐपन कंपलसरी है, वो आपको लगेगा ही, वो आप ले लीजिए। और जो वट वृक्ष है उसमें आप हाथे लगा दीजिए, इसे हाथ डुबो के और वट वृक्ष में लगा दीजिए। अगर आप घर पे पूजा कर रहे हैं तो आप अपने गमले में लगा दीजिए, क्योंकि ये व्रत हमारे पतियों के लिए होता है तो श्रृंगार चढ़ाना कंपलसरी होता है, इस वजह से आप श्रृंगार ज़रूर चढ़ाएं। श्रृंगार चढ़ाने के बाद आप हल्दी चावल लगा दीजिए। उसके बाद आप फूल फूल लेने हैं आपको, पुष्प फूल ज़रूर चढ़ाएं। किसी भी पूजा में आप अगर कोई भी पूजा आप कर रही हैं तो फूल उसमें ज़रूर चढ़ाएं। और जो पत्ते हैं आप वो भी आप चारों तरफ रखिए, उनमें भी फूल चढ़ाइए। और जो वट वृक्ष है उसमें भी फूल चढ़ाइए। फिर जो फल लिया है आपने, फूल के बाद आप फल चढ़ाइए। उसके बाद क्या आप चने चढ़ा सकती हैं, आप चने चढ़ाइए। उसके बाद सब जगह आप दोनों जगह जहाँ आपके वो पत्ते रखे हैं जिसमें भगवान जी के नाम लिखे हैं उन पत्तों में भी चढ़ाएं। और जो गमले में आपकी जो वट वृक्ष का पौधा लगा है उस पर भी चढ़ाएं चने। उसके बाद जो आपने मीठी गोली बनाई है वो आप चढ़ाएं। और उसके बाद जो मैंने बारह पूड़ियाँ यहाँ ली हैं वो चढ़ाएं आप। इसके बाद आप जो मीठा आपने मिठाई में कोई भी मीठा लिया है वो आप चढ़ाएं। मैंने यहाँ पेड़े लिए हैं वो मैं चढ़ाऊँगी। कोई भी आप मीठा चढ़ाएं, आप कहीं भी बरगद में के पेड़ में चढ़ाएं या घर पे पूजा करें, ये कंपलसरी हैं सारी चीज़ें, ये आपको चढ़ाना है। ये मैंने यहाँ जनेऊ आपको दिखा रही हूँ, जनेऊ आपको ज़रूर चढ़ाना है। याद रखें आपको दो जनेऊ लेना है, एक आप वट वृक्ष में पहनाएंगी और दूसरा जो जनेऊ बचेगा वो आप खुद पहनेंगी। अगर आप पूजा दो लोग करने जा रही हैं, आपके साथ में कोई और महिला हैं वो जा रही हैं, तो आप क्या कीजिए, आप उनका जो वो जनेऊ है उनका आप पहन लीजिए और अपना उनको पहना दीजिए। ऐसा होता है। और अगर आप ऐसा नहीं कर पा रहे हैं, आपके साथ कोई नहीं है पूजा करने के लिए, तो आप क्या कीजिए, जो जनेऊ है उसको आप वट वृक्ष के जो पेड़ हैं उसमें बारह बार ऐसे उसको घुमा दीजिए, बारह बार लगा लगा के, और उसके फिर इसके बाद आप उसको पहन लीजिए। और मैंने यहाँ खरबूजा चढ़ा दिया है। खरबूजा, दो खरबूजा होंगे। एक आपको क्या करना है, एक आपको अपने साड़ी का जो पल्लू होता है उसमें रखना है, और जो चने हैं वो रखने हैं, और वो जो खरबूजा है एक वो रखना है। उसके बाद और एक जो खरबूजा बचेगा वो आप उसमें चढ़ा दीजिए, दूसरे खरबूजा आप अपनी गोदी में डाल दीजिए। जो सारा सामान आपने लिया है, पूड़ी, मीठी गोली, फल, पेड़े, मिठाई जो भी है, आप सब कुछ चढ़ा दीजिए। जो फिर कच्चा जो अड़िया बोला था, जो जो धागा है सफ़ेद कलर का, उसको आपको वट वृक्ष के चारों तरफ़ लपेट लपेट के बारह चक्कर, कहीं कहीं तीन चक्कर, पाँच चक्कर, सात, जिसके यहाँ जितने भी लगते हो वो आप अपने हिसाब से लगाइए। मेरे यहाँ बारह फेरे लगाए जाते हैं। तो मैं क्या करती हूँ कि चने के साथ में जहाँ मैं पूजा करने जाती हूँ वहाँ छोटे छोटे बच्चे होते हैं, इस वजह से मैं यहाँ टाफ़ी से लगा देती हूँ फेरे, चने और टाफ़ी से जो फेरे हैं वो मैं लगा देती हूँ। आप केवल चने से भी लगा सकते हैं और आप उसके चने के साथ मेवा मिला के भी फेरे लगा सकते हैं या पैसे मिला के भी फेरे लगा सकते हैं। आपको जिसमें सुविधा हो आप अपने हिसाब से कर सकते हैं। मैं मैं टाफ़ी इसी वजह से लगाती हूँ क्योंकि वहाँ छोटे छोटे बच्चे होते हैं तो उनको देने की वजह से मैं टाफ़ी का फेरा लगा देती हूँ। चॉकलेट टॉफ़ी जो भी मुझे आसानी से मिल जाए मैं उनसे फेरे लगा देती हूँ। और याद रखें आप, जो धागा है उसका जो आपको चक्कर लगा लगा के तो उसको जो वट वृक्ष है उसमें लपेट लपेट के बांधना है आपको।
इसके बाद वट के गले मिलें।
और साफ पानी यहाँ मैंने लिया है, पानी भी आपकी पूजा में लगता है, जैसे आप पानी भी ज़रूर रखें। और आपकी पूरी पूजा समाप्त हो जाए आप तो फिर क्या कीजिए, आप ग्यारह चने ले लीजिए और जो मैं बरगद का जो फल है उसको ले लीजिए। और आपको याद रखें, आपको उसको चबाना बिल्कुल भी नहीं है, आपको निगलना है ग्यारह चने और जो फल है उसको आपको निगलना है, वो आप निगल लीजिए।
अब हमारी पूजा समाप्त हो गई है। पूजा करने के बाद कथा सुनी जाती है। अगर आपके पास किताब है तो आप किताब से पढ़ लें, नहीं तो कहीं बैठकर सुन लें। मैंने कथा वीडियो के शुरू में सुना दी है।
और उसके बाद घर आइए आप पूजा करके। पूजा करने और जो वो मौली है वो आप अपने पति को बांध दीजिए हाथ में। बांधने के बाद आप उनको, अपने पति को भी, मेरे यहाँ ऐसा होता है कि पति को दक्षिणा देते हैं, जो भी पैसे जो भी है वो देते हैं और उनके पैर छूते हैं। तो अगर आपके यहाँ ऐसा होता है तो आप भी ऐसा ही कीजिए, अगर नहीं होता है तो कोई बात नहीं। और आपको किस तरह की वीडियो चाहिए प्लीज़ कमेंट में बताइए, मैं पूरी कोशिश करूँगी आपकी मर्ज़ी के वीडियो लाने की।
प्लीज़ मेरा सपोर्ट कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और हाँ, घंटी को भी बजा दीजिए ताकि आपको नोटिफिकेशन जल्दी से मिल जाए और जो भी मैं वीडियो पहले डालूँ सबसे पहले आपको ही मिले। इस वजह से घंटी भी बजा दीजिए और लाइक करना बिल्कुल भी ना भूलें और शेयर कीजिए मेरे चैनल को। मिलती हूँ एक नए वीडियो के साथ में, तब तक के लिए बाय बाय।